नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि वोरिकोनाजोल टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, वोरिकोनाजोल टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और वोरिकोनाजोल टैबलेट की वज़से क्या साइ इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि वोरिकोनाजोल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए और किन कंडीशन्स में वोरिकोनाजोल टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है वोरिकोनाजोल टैबलेट एक एंटी-फंगल दवा है जिसका उप्योग गंभीर फंगल इंफेक्शन और यीस्ट इंफेक्शन होने पर किया जाता है। वचा पर फंगल इंफेक्शन होने पर त्वचा में लाल धब्बे, दाद, खाज, खुजली और त्वचा में जखम आदी लक्षन दिखाई देने लगते हैं। फंगल इंफेक्शन नाखुनों, मुंहा और जांगों में भी हो सकता है। अलावा सफेद रंग का डिस्चार्ज भी हो सकता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि वोरिकोनाजोल टैबलेट की वज़़से क्या साइड इफेक्श हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में वोरिकोनाजोल टैबलेट की वज़़से कोई साइड इफेक्श नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में वोरिकोनाजोल टैबलेट की वज़़से कुछ साइड इफेक्श हो सकते हैं। वोरिकोनाजोल टैबलेट की वज़़से अन्य साइड इफेक्श भी पॉसिबल है। अगर आपको वोरिकोनाजोल टैबलेट को लेने के बाद कोई भी असामान्य लक्षन होता है, तो आपको तुरंत ही डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की वोरिकोनाजोल टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। वोरिकोनाजोल टैबलेट को खाली पेट लेना रेक्मेंडेड होता है। वोरिकोनाजोल टैबलेट को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए। वोरिकोनाजोल टैबलेट को खाना खाने के एक घंटे बाद भी लिया जा सकता है। वोरिकोनाजोल टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है। इसलिए आपको वोरिकोनाजोल टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि वोरिकोनाजोल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में वोरिकोनाजोल टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। अगर आपको किड्नी या लिवर की कोई समस्या है, तो आपको इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए। क्योंकि वोरिकोनाजोल टैबलेट किड्नी और लिवर की समस्याओं को ज्यादा गंभीर बना सकती है। अगर किसी व्यक्ति को वोरिकोनाजोल टैबलेट या इसके किसी भी इंग्रिडेंट से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को वोरिकोनाजोल टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं वोरिकोनाजोल टैबलेट को ले सकती है या नहीं प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए वोरिकोनाजोल टैबलेट का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को वोरिकोनाजोल टैबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्तर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को वोरिकोनाजोल टैबलेट को नहीं लेना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका वोरिकोनाजोल टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं